Namasakar Dosto, version control system सीखने के सीरीज में आज हम देख रहे हैं पार्ट फोर। पार्ट थ्री में हमने डिटेल में समझा था कि what do you mean by version control system. Detail में हमने एक real life example लेके अच्छी तरीके से उसका इंपॉर्टेंस और क्या चीज़ है version control system उसके बारे में समझा था। तो आज हम समझने वाले हैं कि what do you mean by repository. एक बहुत ही कॉमन वर्ड है और Starting में बहुत ही confusing लगता है, बट एक बहुत ही सिंपल real life example लेके हम उसको समझने वाले हैं आज। तो चलिए देखते हैं। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो, क्योंकि जैसे कोई नया वीडियो पब्लिश होता है तो उसकी नोटिफिकेशन, उसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाती है और आप मतलब इमीडिएटली उसको एक्सेस कर सकते हो, वॉच कर सकते हो। ठीक है, बढ़ते हैं टॉपिक की तरफ। तो सबसे पहले हम इस वर्ड का मीनिंग देख लेंगे, रिपोजिटरी। तो आपको सिंपली सर्च करना है गूगल पे रिपोजिटरी मीनिंग। ठीक है, मैंने ऑलरेडी सर्च कर लिया तो मुझे सजेशन मिला उधर। तो रिपोजिटरी का मतलब क्या है? प्लेस और container in which something is stored in large quantities. वह स्थान जहां बड़ी मात्रा में चीजें संग्रहित की जाती है। ठीक है, तो रिपोजिटरी शब्द का हमें मतलब तो समझ में आया। अब एक एग्जांपल लेके आपको समझाता हूं मैं। ठीक है, तो रिपोजिटरी को हम कंपेयर कर सकते हैं अभी स्टोर हाउस से। तो स्टोर हाउस मतलब क्या, जैसे कि हमारा अनाज का गोदाम होता है। गोदाम में डिफरेंट काइंड्स ऑफ अनाज, सेरल्स हम स्टोर कर सकते हैं, जैसे कि गेहूं है, चावल है। वेयर हाउस मतलब एक बहुत ही बड़ा खुला स्पेस जहाँ पे हम चीज़ें स्टोर कर सकते हैं, जैसे कि रिपोजिटरी का मीनिंग भी सेम ही है। तो इस केस में हमने जैसे बोला कि गेहूं हो सकता है, चावल हो सकता है, तो डिफरेंट सेक्शन में उनको स्टोर किया जाएगा। ठीक है, वेयर हाउस में। और कितना क्वांटिटी है हर एक अनाज का, वो किसी ना किसी रजिस्टर में या फिर कंप्यूटर में वो स्टोर किया होगा। ओवरऑल क्वांटिटी कितनी है हर एक चीज़ की, हर एक सेरल की। ठीक है, तो अब समझो सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में कोड रिपोजिटरी क्या होती है, या फिर शॉर्ट में उसको रिपो भी बोलते हैं। ठीक है, तो रिपोजिटरी का मतलब क्या होता है, जैसे कि कोई भी बड़ा सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट है या फिर सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट है, ठीक है, तो उसको बनाने के लिए कुछ ना कुछ तो सोर्स कोड हमें लिखना होता है। जैसे कि एक प्रोजेक्ट है बहुत बड़ा, उसमें ओवरऑल जो प्रोजेक्ट है वो जावा में बना है, जावा programming लैंग्वेज में, एज अ programming लैंग्वेज। और भी बहुत सारे टेक्नोलॉजी हो सकती है, फ्रंट एंड टेक्नोलॉजीज, डेटाबेसेस की टेक्नोलॉजी। ठीक है, उसको हम साइड में रखते हैं अभी, बट सिर्फ आप अभी इमेजिन करो कि जावा में हमने एक बड़ा सा प्रोजेक्ट बनाया है, जैसे कि for example school management system. तो स्कूल की ओवरऑल मैनेजमेंट करने के लिए, कुल स्कूल का काम आसान बनाने के लिए हमने एक सॉफ्टवेयर बनाया और उसमें बहुत सारी फंक्शनलिटी हो सकती है। तो हर एक फंक्शनलिटी को डिज़ाइन करने के लिए कुछ ना कुछ हमें कोड लिखना होगा। जो भी जावा डॉट जावा फाइल बनेंगी उधर, और भी फाइल्स हो सकते हैं जैसे कि कॉन्फ़िगरेशन फाइल्स या फिर डॉक्यूमेंटेशन, उसको आप अभी इग्नोर करो। सिर्फ डॉट जावा फाइल जो होंगी उसको आप इमेजिन करो एज अनाज की बोरिया। तो code repository is nothing but a storage location where we will be storing our source code, that's it. ठीक है, अभी डेस्कटॉप पे चलते हैं। इधर एक मैं नया फोल्डर क्रिएट करता हूँ, कंट्रोल शिफ्ट एन, और इसको बोलेंगे हम my first. ठीक है, तो इस फोल्डर को अब हम एक रिपोजिटरी बनाएंगे। तो इस फोल्डर के अंदर चलेंगे और git का इंस्टॉलेशन कैसे करना है हमने ऑलरेडी देख लिया है, ठीक है। तो इधर आपको सिंपली राइट क्लिक करना है और आपको ये ऑप्शन देखने को मिलेगा git bash here, open git bash here, ठीक है। तो आपको इसको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो आपको git का टर्मिनल ओपन हुआ हुआ देखेगा इधर। तो कंट्रोल और प्लस की दबा के आपको इसका थोड़ा सा फॉन्ट बड़ा कर सकते हो। इसका कॉन्फ़िगरेशन वगैरह कैसे करना है, थोड़ा सा लेआउट वगैरह वो हम किसी और वीडियो में देख सकते हैं, ठीक है। और git की रिपोजिटरी बनाने के लिए सिंपली आपको एक कमांड टाइप करनी है, git init, G I T space I N I T, git initialization इसको हम बोलते हैं। रिपोजिटरी हम जब भी कोई नई रिपोजिटरी बनानी होती है हमें तो फर्स्ट स्टेप यही होती है, ठीक है। तो जैसे आप एंटर करोगे इट इज सेइंग कि इनिशियलाइज एम्प्टी git repository, ठीक है, और dot git, dot git folder बनाया उसने, वो बोल रहा है first repo, my first repo folder में, बट हमें इधर तो कोई डॉट git फोल्डर नहीं मिल दिख रहा। तो डॉट git जो फोल्डर होता है वो हिडन होता है। हिडन मतलब क्या, जैसे आप इधर व्यू पे क्लिक करोगे ऊपर देखो व्यू, और इधर एक चेक बॉक्स होता है हिडन आइटम्स। तो जैसे आप इसको क्लिक करोगे, आप नीचे देखो, इधर देखो क्या होता है, ठीक है, हिडन आइटम्स, तो आपको देखने को मिलेगा डॉट git फोल्डर। तो दिस इज नथिंग बट हमारा रजिस्टर या फिर काइंड ऑफ एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम बोल सकते हैं, जो कि अभी इस पर्टिकुलर फोल्डर में, माय फर्स्ट रेपो फोल्डर में जितने भी जो भी चेंजेस वगैरह होंगे, जो भी फाइल्स हम ऐड करेंगे, डिलीट करेंगे, ऐड करी हुई फाइल में कुछ हम मॉडिफिकेशंस करेंगे, तो वो सारा पूरा ट्रैक करने का काम ये डॉट git फोल्डर करेगा, ठीक है। This is nothing but version control system, जिसकी हमने बात करी थी लास्ट वीडियो में, ठीक है। आने वाली वीडियोस में हम और कमांड्स के बारे में सीखेंगे तो आपको और क्लैरिटी आएगी, बट रिपोजिटरी के बारे में आपको आई थिंक क्लैरिटी आई होगी कि what do you mean by repository, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो please like this video and channel को सब्सक्राइब भी नहीं किया है तो please do subscribe the channel, ठीक है। मिलते हैं हम किसी नए टॉपिक के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।